हेलो दोस्तों, मैं हूं रजत, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का इस न्यू वीडियो में। दोस्तों, सीरियल Ghum hai kisikey pyaar main. दोस्तों, इस सीरियल के पूरे सप्ताह की कहानी तो आपको झट से ही पता चल जाती है, वो भी सिर्फ एक दिन में। लेकिन इसके बाद जब पूरे सप्ताह की कहानी एक दिन में पता चल जाएगी तो पूरे सप्ताह भर मन में सवाल तो उठेंगे ही ना, क्योंकि उसके आगे की भी तो कहानी बाकी है। और क्वेश्चन यहाँ पर आकर सबसे पहला अब ये अटक गया है, आखिरकार इस एनिवर्सरी की बात जो छिड़ चुकी है सीरियल के अंदर, अगर आप पूरी वीक स्टोरी देखें तो, तो आपको पता होगा कि एनिवर्सरी की बात छिड़ने वाली है। अगर आप टीवी पर ही देख रहे हैं तो आप वहाँ तक नहीं पहुँचेंगे, तो थोड़ा सा इसमें कन्फ्यूज़न बना रहेगा जब तक ये वीक स्टोरी आपको हॉटस्टार पर देखने को मिलेगी। तो फाइनली दोस्तों, जैसे कि मैं भी आपको बताता आया था कि एनिवर्सरी सेलिब्रेट यहाँ पर होने वाली है और इस एनिवर्सरी को सेलिब्रेट करने के लिए जो है इस बार सई अकेली नहीं है, क्योंकि यहाँ पर उसका दोस्त, उसका मोदक उसके साथ है और मोदक और मिर्च की जोड़ी जो मिलकर जो है क्या धमाल मचाने वाली है, यहाँ पर सवाल ये उठता है। और आखिरकार क्या निनाद और अश्विनी का पुराना सच निकल कर सामने आएगा और क्या आखिरकार वो दोनों सेलिब्रेट करने वाले हैं अपनी एनिवर्सरी, और क्या ये मोदक और मिर्च की दोस्ती जो है वो प्यार में बदल जाएगी इस बार, या फिर इस बार भी ये अधूरा ही रहने वाला है, ये सब जानेंगे आज के इस वीडियो में। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो दोस्तों सीधा वहां पर चलते हैं जहां पर निनाद के सामने जो है ये प्रस्ताव पहुंच चुका है कि हम लोग जो है आपकी एनिवर्सरी सेलिब्रेट करना चाहते हैं। अश्विनी यानी कि सई की जो आई है और बाबा जो है उनकी एनिवर्सरी वो सेलिब्रेट करना चाहती है। ऐसे में निनाद जो है इस पर थोड़ा सा भड़क जाने वाला है। भड़केगा तो क्या, उसका मूड वैसे ही पहले से ख़राब है, क्योंकि पहले ओमकार ये रट लगाए हुए बैठा है कि घर छोड़ कर जाऊं, घर छोड़ कर जाऊं, उसे रोक रहे हैं। एंड इसके बाद इतनी सारी प्रॉब्लम्स के बीच में अगर सेलिब्रेशन की बात हो तो घर का मुखिया होने के नाते उनका बिगड़ना तो बनता है। और यहाँ पर निनाद जो है वो थोड़ा सा मना करते हुए नजर आएंगे। अश्विनी भी कहेगी कि सही इन सब चीज़ों की कोई ज़रूरत नहीं है, अगर ये इतने सालों में कुछ नहीं हुआ तो अब ये सब करने में क्या मतलब है, अब इसका कोई फ़ायदा नहीं। पर दोस्तों आप सभी को पता है कि सई जोशी जो है वो जवान की इतनी ज़्यादा पक्की है कि उसने ठान लिया है तो वो करके रहेगी। यहाँ पर विराट भी कहेगा कि नहीं बाबा नहीं, मैं इसमें तुम्हारा साथ देने के लिए पूरी तरह तैयार नहीं हूँ सही, क्योंकि उससे भी पता है कि आज तक इस घर में निनाद और अश्विनी की यानी कि उसके आई बाबा की कभी एनिवर्सरी सेलिब्रेट नहीं हुई, क्योंकि उनका रिश्ता इतना कुछ खास कभी रहा ही नहीं है। फाइनली विराट को भी झुकना पड़ेगा सई के आगे और ये एनिवर्सरी का सेलिब्रेशन जो है ये घर में होने ही वाला है निनाद और अश्विनी के ना चाहते हुए भी। और ऐसे में रिजल्ट क्या निकलने वाले हैं ये जानते हैं, क्योंकि उन लोगों ने एक दूसरे से क्या बहस की इस बारे में, क्या एक दूसरे को ताने मारे, क्या आपस में वो लोग लड़े हैं, क्या सई को ओमी ने ताने मारे होंगे, ये जानना कोई बड़ी बात नहीं है, आपको पता है हमेशा ऐसा सीन रहता है। यहाँ पर फाइनली रिजल्ट ये निकल कर आएगा कि एनिवर्सरी के दिन निनाद और अश्विनी दोनों ही जो है इस सेलिब्रेशन में शामिल होने वाले हैं और दोनों ही जो है मिलकर इसमें हिस्सा लेने वाले हैं और अपना जो सेलिब्रेशन है उसे पूरा करने वाले हैं।
लेकिन यहाँ पर मोमेंट तब आने वाला है जब अश्विनी और निनाद जो है आपस में ये डिस्कस करेंगे कि आखिरकार उनकी लाइफ में प्रॉब्लम आखिर आई क्यों और आखिरकार वो प्रेजेंट टाइम पर अपने रिलेशनशिप को क्यों नहीं सुधार सकते, आखिरकार उसमें बचाने की गुंजाइश बची है तो वो उसका इस्तेमाल क्यों नहीं कर रहे हैं। ऐसे में दोनों ही अपने बीच के रिश्ते की प्रॉब्लम्स को प्रॉब्लम का सॉल्यूशन निकालने की कोशिश करने वाले हैं और दोनों एक दूसरे से बातें करेंगे एंड पुरानी कई सारी बातें इस पूरे सीन में निकलकर जो है आपके सामने आने वाली है एनिवर्सरी वाले सीन में। अब दोस्तों सवाल ये उठता है कि मोदक और मिर्ची का क्या होने वाला है यहाँ पर। तो ऐसे में हमारे मोदक और मिर्ची जो है इन दोनों के लाइफ में भी बहुत बड़ा चेंज यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि उन दोनों को ये रियलाइज हो जाएगा कि जो आज तक हम पति पत्नी मिलकर जो नहीं कर पाए वो दोस्त बनकर हमने झट से कर दिया, क्योंकि दोनों की दोस्ती के नाते जब उन्होंने मिलकर काम किया, कि एक दोस्त के नाते दोनों ने मिलकर काम किया, तो दोनों में ना कोई आर्ग्यूमेंट हुआ ना ही कोई लड़ाई झगड़ा हुआ, बल्कि इवेंट जो था ये एनिवर्सरी का प्रोग्राम जो था वो एकदम हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुल हो गया, वो भी कुछ लोगों के ना चाहते हुए भी। और पाखी दीदी आप सभी को पता है कि इन सभी में अपनी नाक टांग अड़ाते हुए नजर आएगी और तड़का लगाते हुए नजर आएगी कहानी में। अब जो आपको पसंद है या नहीं है ये मुझे आप कमेंट में बताइएगा कि जब पाखी दीदी बीच में आकर लड़ाई झगड़ा छेड़ देती है तो वो मोमेंट आपको कैसा लगता है ये आप डिसाइड कीजिएगा। तो ऐसे में दोस्तों ये सब यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा जब विराट और सई मोदक और मिर्च मिलकर जो है दोनों की एनिवर्सरी को सक्सेसफुल बनाने वाले हैं। एंड दोस्तों यहाँ पर सवाल ये उठता है कि आखिरकार दोनों की दोस्ती अब किस मोड़ पर जाने वाली है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अभी कुछ टाइम की देरी आपको और झेलनी पड़ेगी, क्योंकि आपको पता है कि स्टोरी में थोड़ा सा टर्न आया है जब से इन्होंने वीक की स्टोरी दिखानी शुरू कर दी है, क्योंकि इन्होंने एपिसोड भी उतने ही खींच लिए हैं कि मतलब जो एक एपिसोड में आपको देखना था वो वीक की स्टोरी में पूरा घुमा फिरा कर आपको देखने को मिलेगा। यानी कि माइनस सेवन मान लीजिए कि स्टोरी इतनी पीछे हो गई है, स्टोरी और स्लो हो गई है और कुछ एक्स्ट्रा सीन इन्होंने अब जोड़ दिए हैं ताकि सीरियल को खींचा जा सके, क्योंकि सीरियल की भी एक फिक्स टाइमिंग होती है, कॉन्ट्रैक्ट होता है एंड उस टाइम पर ही उन्हें अपना पूरा परफॉर्म करना होता है एंड जैसे एपिसोड आते हैं उस हिसाब से उन्हें चलना होता है। एंड I think ये वीक स्टोरी दिखाने के कारण जो है स्टोरी को कुछ अलग ट्रैक पर भी खींचा जा सकता है। तो दोस्तों आपको बता देता हूं कि यहाँ पर सई और विराट के बीच की दूरी अभी खत्म नहीं होने वाली है, क्योंकि अभी विराट को भी एक मिशन पूरा करना है और उसे भी वहाँ से जाना होगा और उसके बाद कहीं जाकर जो है सई और विराट की जो दोस्ती है वो पूरी तरीके से प्यार में बदलने वाली है। फिलहाल तो दोनों के बीच में दोस्ती रहेगी और ये दोस्ती आपको I think प्यार से ज़्यादा एंटरटेन करने वाली है। वो कैसे, आप आने वाले एपिसोड देखकर समझ जाएंगे। दोस्तों अगर अपडेट लगी हो तो वीडियो को पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि आपके फेवरेट टीवी सीरियल से जुड़ी अपडेट लगातार मैं आपको यहाँ पर पहुंचाता रहता हूं। कोई भी सवाल है instagram पर शेयर कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मैं अगले वीडियो के साथ फिर से लौटूंगा, जब तक के लिए thank you दोस्तों।